हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज हम SCERT की तरफ से दी जाने वाली Reading Campaign की Worksheet 1 to 6 सॉल्व करेंगे, जिसकी थीम है Mera Parivar, अर्थात Family, My Family. चलिए Week 1 की सभी Worksheet सॉल्व करते हैं। सबसे पहले चलिए Worksheet 1 सॉल्व करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, क्या आपको कहानी सुनना पसंद है? आपको परिवार में कौन-कौन कहानियाँ सुनाता है? कहानियाँ सबको अच्छी लगती हैं। कहानियों का उद्देश्य मुख्यतः मनोरंजन होता है, किंतु उनसे कुछ ना कुछ शिक्षा भी मिलती है। आइए सरोज और उसके परिवार की एक ऐसी ही मज़ेदार कहानी पढ़ते हैं और आज की कार्यपत्रिका करते हैं। सरोज पहाड़ी पर एक छोटे और साधारण से घर में अपनी माँ के साथ रहती थी। वह पहाड़ी से ऊपर की तरफ बने एक सुंदर से घर को देखा करती थी। उस घर की खिड़कियाँ सुनहरी थी। वह सुनहरा घर उसकी नानी के घर के रास्ते में पड़ता था। सरोज हमेशा यही सपना देखा करती थी कि वह कब सुनहरी खिड़कियों वाले घर को करीब से देखेगी। एक दिन उसने अपनी माँ से पूछा कि क्या वह ऊपर पहाड़ी पर अपनी नानी से मिलने जा सकती है। उसकी माँ ने उसे जाने की आज्ञा दे दी। साइकिल चलाते चलाते सरोज सुनहरी खिड़कियों वाले घर तक जा पहुंची। जैसे ही वह साइकिल से नीचे उतरी, उसे सुनहरे घर को देखकर बहुत निराशा हुई, क्योंकि उस पूरे घर पर धूल जमी हुई थी, जिसकी वजह से वह दूर से सुनहरा दिखाई दे रहा था। वह बहुत निराश हो गई और उसका दिल टूट गया। वह वापस अपनी साइकिल पर बैठी और अपने घर की तरफ चल पड़ी। तभी उसे एक छोटा सा बहुत सुंदर घर दिखाई दिया। पास जाकर उसने देखा कि वह छोटा सा सुंदर घर तो उसका अपना घर है, जहां वह रहती है। तभी उसने महसूस किया कि प्यार और अच्छी तरह देखभाल ने उसके घर को एक बहुत सुंदर घर बना दिया। तो बच्चों, ये मज़ेदार कहानी पढ़ने के बाद चलिए अब कुछ दिए गए प्रश्नों को करते हैं। प्रश्न एक, ऊपर दी गई कहानी को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। अब आपने कहानी पढ़ी है तो अब उसके प्रश्नों को पढ़कर उनका उत्तर लिखना है। क प्रश्न, सरोज हमेशा क्या सपना देखा करती थी? तो इसका उत्तर लिखेंगे, सरोज हमेशा सपना देखा करती थी कि वह कब सुनहरी खिड़कियों वाले घर को करीब से देखेगी। ख प्रश्न, सरोज सुनहरी खिड़कियों वाले घर को देखकर निराश क्यों हो गई?
तो इसका उत्तर लिखेंगे, सरोज सुनहरी खिड़कियों वाले घर को देखकर निराश हो गई क्योंकि उस पूरे घर पर धूल जमी हुई थी, जिसकी वजह से वह दूर से सुनहरा दिखाई दे रहा था। ग प्रश्न, उपयुक्त कहानी के लिए उचित शीर्षक सोचकर लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर अब इस कहानी को आपको एक शीर्षक देना है। आप इस कहानी को पढ़ने के बाद अपने अनुसार कोई भी एक उचित शीर्षक दे सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने इस कहानी को शीर्षक दिया है सुनहरा घर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे जानवर एक दूसरे से क्या बात कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उनके संवाद अर्थात बातचीत को ऊंची आवाज़ में बोलिए और अपने अध्यापक अध्यापिका को बताइए। बच्चों, आप देख सकते हैं चित्र में दो खरगोश दिखाए गए हैं। बारिश हो रही है और दोनों खरगोश तेज दौड़ने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने यहाँ छोटा सा संवाद लिखने की कोशिश की है। जो आगे खरगोश है सब वो कह रहा है, जल्दी से भागो और घर पहुँचो, मौसम बहुत ख़राब है। वहीं पीछे जो खरगोश दौड़ रहा है वो बोल रहा होगा, हाँ मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। तो आप भी इन दोनों खरगोशों के बीच में अपने हिसाब से संवाद लिख सकते हैं। चलिए अब सेकंड वर्कशीट सॉल्व करते हैं। दिए गए चित्र को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो बच्चों, आप देख सकते हैं यहाँ पर दो चित्र दिए गए हैं, चित्र एक और चित्र दो। चित्र एक को बनाने के बाद जब चित्र दो को बनाया गया तो उसमें कुछ गलतियाँ हो गई थीं। आपको कुल चार गलतियाँ ढूंढनी है। आपकी सुविधा के लिए मैंने चित्र दो में चार गलतियों को ढूंढा है। पहली गलती यहाँ आप देख सकते हैं, पहले चित्र में ये डिज़ाइन अलग है और यहाँ पर अलग डिज़ाइन दिया गया है। फिर दूसरी गलती यहाँ टेबल पर जो एक कप रखा हुआ है इसका डिज़ाइन अलग है और पहले चित्र में ये अलग डिज़ाइन का है। इसके बाद तीसरा चित्र, तीसरी गलती यहाँ पर विंडो के डिज़ाइन में, यहाँ विंडो में आप देख सकते हैं पीछे कुछ दिखाई दे रहा है जबकि यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद चौथी गलती है यहाँ मूछों की। आप देख सकते हैं पहले चित्र में मूछें छोटी हैं और इस चित्र में मूछें बड़ी हैं। चलिए यहाँ हमने चार गलतियाँ ढूंढ ली हैं। अब आगे बढ़ते हैं। मम्मी का मोबाइल। अनाया आज जब विद्यालय से वापस आ रही थी तो उसकी अध्यापिका ने अपना मोबाइल नंबर उसे लिख कर दिया और कहा कि घर जाकर मम्मी से बात करवा देना। घर पहुंचकर अनाया ने मम्मी का फ़ोन लिया और उन्हें मैडम से बात करने को कहा। अध्यापिका द्वारा दिया गया नंबर है नौ सात छः पाँच दो आठ चार तीन दो एक, जिसे सत्तानवे पैंसठ अट्ठाईस तिरालीस इक्कीस पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर इस मोबाइल नंबर को मिलाने के बाद अनाया को कौन सा अंक एक से ज़्यादा बार दबाना होगा? तो यहाँ पर कहा गया है कि अनाया अगर इस नंबर को मिलाएगी तो कौन सा अंक एक से ज़्यादा बार दबाना होगा। तो बच्चों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो दो अंक है वो एक से ज़्यादा बार आया है, तो यहाँ हम लिखेंगे अंक दो को एक से ज़्यादा बार दबाना होगा। आगे है, इस मोबाइल नंबर को मिलाने के लिए कौन से अंक की आवश्यकता नहीं होगी। तो अब हमें ये बताना है कि इस मोबाइल नंबर को मिलाने के लिए कौन से अंक की आवश्यकता नहीं होगी। आप देखेंगे ध्यान से मोबाइल नंबर को तो पाएंगे कि अंक जीरो की आवश्यकता नहीं होगी। चलिए आगे, दिए गए नंबर में से तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी। अब जो ये नंबर दिया गया है इसमें से आपको तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या ज्ञात करनी है। पहला दिया गया है रूल अंकों की आवृत्ति के साथ, कि आप अंकों की आवृत्ति, आप अंकों को दोहरा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक सौ ग्यारह और दूसरा दिया गया है अंकों की आवृत्ति के बिना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक सौ तेईस। अब दिए गए मोबाइल नंबर में से पाँच तीन अंकों वाली संख्याएं जो कि चार सौ से कम हो लिखनी है। तो यहाँ पर आप तीन अंकों वाली पांच संख्याएं लिखेंगे जो चार सौ से कम हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ लिखी हैं एक सौ बत्तीस, एक सौ तेईस, दो सौ इकतीस, दो सौ तेरह, तीन सौ इक्कीस, तीन सौ बारह। संख्याएं लिखने के बाद अब यहाँ कहा गया है इन संख्याओं को बढ़ते क्रम में लगाइए। अब जो ये हमने संख्याएं लिखी हैं इन्हें बढ़ते क्रम में लगाना है। तो यहाँ हम इसे बढ़ते क्रम में लगाएंगे तो सबसे पहले आएगा एक सौ तेईस, फिर एक सौ बत्तीस, उसके बाद दो सौ तेरह, फिर दो सौ इकतीस, फिर तीन सौ बारह और फिर तीन सौ इक्कीस। मैंने यहाँ पाँच से ज़्यादा छः संख्या लिखी हैं। अब यहाँ आगे कहा गया है इन संख्याओं को घटते क्रम में लगाइए। अभी हमने बढ़ते क्रम में लगाया था, अब हम इन्हें घटते क्रम में लगाएंगे। तो घटते क्रम में लगाएंगे तो सबसे पहले क्या आएगा, तीन सौ इक्कीस, फिर तीन सौ बारह, दो सौ इकतीस, दो सौ तेरह, एक सौ बत्तीस, एक सौ तेईस। अब यहाँ आगे कहा गया है कि अपने घर के किसी सदस्य का मोबाइल नंबर लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर आप अपने घर के सदस्य का मोबाइल नंबर लिखेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर में कौन सा अंक कितनी बार आया है तालिका में लिखिए।
तो आप यहाँ पर इस तालिका में इस प्रकार से नंबर लिख लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ज़ीरो। अब एक एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे, दो एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे, तीन एक बार नहीं आया है तो ज़ीरो लिख देंगे, चार एक बार आया है तो एक बार, पाँच दो बार आया है तो दो बार लिख देंगे, छः एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे, सात एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे, आठ नहीं आया है तो ज़ीरो लिखेंगे, नौ दो बार आया है तो दो लिखेंगे और ज़ीरो एक बार आया है तो एक बार लिखेंगे। चलिए अब थर्ड Worksheet सॉल्व करते हैं। Good morning dear students. Good morning प्यारे बच्चों। You must have enjoyed your winter vacation and spent a lot of time with your family. आपने अपनी विंटर वैकेशन को अच्छे से एंजॉय किया होगा और अपनी Family के साथ टाइम स्पेंड किया होगा। Hope you would like to read and know about a new friends Priya. आशा करते हैं कि आप अपने नए दोस्त प्रिया के बारे में जानना और पढ़ना चाहते होंगे। तो चलिए प्रिया के बारे में जानते हैं। It's time to read. Hi friends, my name is Priya and this is my mother. Hello दोस्तों, मेरा नाम प्रिया है और ये मेरी मदर है। My mother's name is Seema. मेरी मदर का नाम सीमा है। On Monday she plays football with me. सोमवार को वे मेरे साथ फुटबॉल खेलती हैं। On Tuesday she does yoga. Tuesday को वे योगा करती हैं। On Wednesday she goes to market. बुधवार को वह मार्केट जाती हैं। On Thursday she reads a book. वीरवार को वह एक किताब पढ़ती हैं। On Friday she meets her friends. और शुक्रवार को वह अपने दोस्तों से मिलती हैं। On Saturday she goes to park with me. Saturday को वह मेरे साथ पार्क जाती हैं। On Sunday she likes to relax. और संडे को वह आराम करना पसंद करती हैं। तो यहाँ हमने प्रिया के बारे में जाना और उसकी मम्मी के रूटीन के बारे में पढ़ा। चलिए क्वेश्चन करते हैं। Question 1, complete the following table by drawing the weekly routine of Priya's mother on the days mentioned in the table below. नीचे दिए गए प्रिया की मम्मी के वीकली रूटीन को पूरा कीजिए दिए गए डेज के अनुसार। तो आपको नीचे दिए गए टेबल में जो डेज हैं उसके अनुसार प्रिया की मम्मी के जो वीकली रूटीन है उसको यहाँ लिखना है। मंडे को प्रिया की मम्मी का रूटीन क्या है? She plays football with Priya. तो यहाँ लिखेंगे she plays football with Priya. Wednesday को she goes to market. Thursday को शी रीड्स अ बुक और सैटरडे को she goes to park with Priya. तो यहाँ हमने टेबल को कंप्लीट कर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Talk time.
आओ बात करें। Dear children, look at the picture given on the right hand side carefully. सीधे हाथ की तरफ दी गई पिक्चर को ध्यानपूर्वक देखिए। What do you think the people in the picture are talking about? आप क्या सोचते हैं कि जो पिक्चर में पीपल दिखाए गए हैं, लोग दिखाए गए हैं, वो किस बारे में बात कर रहे हैं? Imagine and create their dialogues. आप सोचिए और डायलॉग्स क्रिएट कीजिए, उनके बीच की बातचीत बनाए लिखिए। Say them out loud and write them in your notebook. और उन्हें तेज आवाज़ में बोलिए और अपनी नोटबुक में लिखिए। You may take the help of your elders too. आप अपने एल्डर्स, बड़ों की मदद भी इसमें ले सकते हैं। तो बच्चों चलिए इस पिक्चर को देखते हैं और डायलॉग्स लिखते हैं। बच्चों आप पिक्चर को ध्यान से देख सकते हैं, यहाँ पर पूरी Family बैठी हुई है। An old man an old lady, एक ओल्ड मैन है और एक ओल्ड लेडी है, एक यंग मैन और यंग लेडी है और उनके बच्चे हैं। तो यहाँ पर यंग मैन कह रहा है, father how is your health now? पिताजी अब आपकी तबीयत कैसी है? तो फादर कहते हैं, I am better now, मैं अब पहले से ठीक हूँ। तो ओल्ड लेडी कहती है, थैंक यू गॉड, वो भगवान का शुक्रिया अदा कर रही है। तो बच्चों इसी तरह से आपकी वर्कशीट में जो पिक्चर दी गई है, आप भी इसमें डायलॉग्स लिखेंगे। इसमें आप अपने एल्डर्स, घर के बड़ों की सहायता ले सकते हैं। चलिए अब फोर्थ वर्कशीट सॉल्व करते हैं, जिसकी थीम है Mera Parivar. नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हम अपने परिवार में अनेक सदस्यों से कहानियाँ सुनते हैं। कहानियाँ हमारे मन को सुंदर विचार देती हैं और हमारे मस्तिष्क को कल्पना की ऊंची उड़ान से भर देती हैं। तो आइए आज की कार्यपत्रिका में हम हिरन और उसके परिवार की एक नई कहानी पढ़ते हैं। तो चलिए कहानी पढ़ते हैं। एक जंगल में हिरन का परिवार रहता था। उनका एक बहुत सुंदर सा बच्चा था। एक दिन उसकी खरगोश के साथ दौड़ हुई। हिरन का बच्चा खरगोश से आगे भागने लगा। वह जंगल पार कर गया, खेत भी पार कर गया, नदी भी पार कर गया, लेकिन पहाड़ को वह पार नहीं कर पाया और चट्टान से टकराकर गिर गया। वह जोर-जोर से रोने लगा। वहां पर एक बंदर ने उसकी टांग सहलाई। भालू दादा ने उसे गोद में उठाया, पर वह चुप नहीं हुआ। लोमड़ी ने उसे नाच कर दिखाया, लेकिन वह फिर भी चुप नहीं हुआ। थोड़ी देर बाद ही हिरन की माँ उसे ढूंढते हुए आई और उसने उसे प्यार किया और बोली, चलो उस पत्थर की पिटाई करते हैं। हिरन का बच्चा बड़े ही प्यार से बोला, नहीं माँ, वह भी रोने लगेगा। यह सुनकर सभी हंसने लगे। तो बच्चों कैसी लगी कहानी? थी ना मज़ेदार कहानी? चलिए कहानी पढ़ने के बाद अब नीचे दिए गए कुछ प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं।
प्रश्न एक, ऊपर दी गई कहानी को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो बच्चों, यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आप इन प्रश्नों को पढ़ेंगे और इनका उत्तर लिखेंगे। क प्रश्न, हिरन के बच्चे की दौड़ किसके साथ हुई? तो इसका उत्तर लिखेंगे, हिरण के बच्चे की दौड़ खरगोश के साथ हुई। ख प्रश्न, हिरण के बच्चे की मदद किस किस ने की? तो इसका उत्तर लिखेंगे, बंदर, भालू व लोमड़ी ने हिरण के बच्चे की मदद की। ग प्रश्न, कहानी में आए इन शब्दों को वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, आप इन्हें वाक्य में प्रयोग करेंगे। पहला शब्द है माँ, वाक्य बनाएंगे, मेरी माँ सबसे अच्छी है। आप इसके अलावा भी अन्य वाक्य बना सकते हैं। दूसरा शब्द हिरण, वाक्य बनाएंगे, जंगल में हिरण दौड़ रहे थे। तीसरा शब्द है बच्चा, बच्चा से वाक्य बनाएंगे, वह बच्चा बहुत प्यारा है। तो बच्चों, इन शब्दों से आप अन्य वाक्य भी बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मज़ेदार गतिविधि। आइए बच्चों, एक मज़ेदार गतिविधि करते हैं। परिवार के सभी सदस्य एक गोल घेरे में खड़े हो जाएं और एक तकिए को संगीत की धुन पर घुमाएं और जिस पर भी वो तकिया रुके वह सदस्य किसी भी जानवर की आवाज़ निकाले और दूसरे सदस्य उस आवाज़ को पहचाने। तो है ना मज़ेदार गतिविधि, ये आप अपने घर में करेंगे। क्या करना है आपको, परिवार के सभी सदस्य एक गोल घेरे में खड़े हो जाएंगे और एक तकिए को संगीत की धुन पर घुमाएंगे और जिस पर भी वो तकिया रुके वह सदस्य किसी भी जानवर की आवाज़ निकाले और बाकी सभी सदस्य उस आवाज़ को पहचानने की कोशिश करेंगे। चलिए अब इस वीक की फिफ्थ वर्कशीट सॉल्व करते हैं, जिसकी थीम है Family.
बिल लिस्ट। सुहाना के पिताजी कुछ सामान खरीद कर लाए। उन्होंने हिसाब चेक करने के लिए सामान का बिल सुहाना की मम्मी को दिया। सुहाना भी मम्मी के पास बैठी थी। बिल देखकर उसने सबसे अधिक कीमत और सबसे कम कीमत वाले सामान का पता लगाने की कोशिश की। क्या आप भी बिल को देखकर पता लगा सकते हैं? तो बच्चों, यहाँ पर एक सामान का बिल दिया गया है। आप इस बिल में देख सकते हैं सामान लिखा है और उनकी कीमत लिखी है। तो आप इस बिल को देखने के बाद अब नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देंगे। तो चलिए नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देते हैं। प्रश्न एक, सबसे कम कीमत वाला सामान कौन सा है? तो बच्चों, अगर आप तालिका को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि सबसे कम कीमत वाला सामान शैम्पू है। तो यहाँ शैम्पू लिखेंगे। प्रश्न दो, सबसे अधिक कीमत वाला सामान कौन सा है? तो आप फिर से तालिका देखिए। तालिका देखने के बाद पता लगेगा कि सबसे अधिक कीमत वाला सामान बेडशीट है। तो यहाँ बेडशीट लिखेंगे। बेडशीट की कीमत कितनी है? दो सौ निन्यानवे।
चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, सभी वस्तुओं को उनकी बढ़ती कीमतों के अनुसार क्रम में लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको सभी वस्तुओं को उनकी बढ़ती कीमतों के अनुसार क्रम में लिखना है। अर्थात सबसे पहले हम सबसे कम कीमत वाला सामान का नाम लिखेंगे, फिर उससे अधिक कीमत वाले सामान का नाम लिखेंगे, फिर उससे अधिक। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे शैम्पू, फिर झाड़ू, उसके बाद चप्पल, फिर फ्रॉक और फिर कुर्सी, फिर स्कूल बैग और सबसे आखिर में लिखेंगे बेडशीट। तो हमने यहाँ पर बढ़ती कीमतों के अनुसार इन सभी सामान को क्रम में लिख दिया है। शैम्पू की कीमत थी सत्तानवे रुपये, झाड़ू की एक सौ दो, चप्पल की एक सौ सड़सठ रुपये, फ्रॉक की एक सौ छिहत्तर रुपये, कुर्सी दो सौ बत्तीस रुपये, स्कूल बैग दो सौ पचहत्तर रुपये और बेडशीट दो सौ निन्यानवे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ हमने बढ़ते क्रम में इन सभी वस्तुओं को लिख दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, ऐसी वस्तुओं के नाम लिखिए जिनकी कीमत सौ से ज़्यादा और दो सौ से कम है। तो बच्चों, आप तालिका देखकर पता लगाएंगे और उन वस्तुओं के नाम लिखेंगे जिनकी कीमत सौ से ज़्यादा और दो सौ से कम है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे झाड़ू, क्योंकि झाड़ू की कीमत कितनी है एक सौ दो, जो कि सौ से ज़्यादा है और दो सौ से कम। फिर लिखेंगे चप्पल, चप्पल की कीमत कितनी है एक सौ सड़सठ रुपये, सौ से ज़्यादा है और दो सौ से कम। और लिखेंगे फ्रॉक, फ्रॉक की कीमत कितनी है एक सौ छिहत्तर रुपये, जो कि सौ से ज़्यादा और दो सौ से कम है। तो हमने कौन-कौन सी वस्तुओं के नाम लिखे हैं यहाँ पर, झाड़ू, चप्पल और फ्रॉक। अब यहाँ पर बच्चों, क्या आपने भी अपने घर में ऐसी कोई सामान की लिस्ट देखी है? तो बच्चों, आपको बताना है कि आपने कोई ऐसी सामान की लिस्ट देखी है, तो मैं यहाँ लिखूंगा हाँ। अगर हाँ तो उसे अपनी गणित की पुस्तिका में चिपकाइए। अगर आपने ऐसी कोई लिस्ट देखी है सामान की, तो आप उसे अपनी गणित की पुस्तिका में चिपकाएंगे। सभी वस्तुओं की कीमत को घटते क्रम के अनुसार लिखेंगे और सबसे अधिक कीमत और सबसे कम कीमत वाली वस्तुओं का पता लगाएंगे। तो आपके घर में यदि कोई भी ऐसी सामान की लिस्ट है तो आप उसे अपनी कॉपी में चिपकाएंगे। फिर उन वस्तुओं की कीमत को घटते क्रम के अनुसार लिखेंगे और फिर उसके बाद सबसे अधिक और सबसे कम कीमत वाले सामान की वस्तुओं का पता लगाएंगे। तो बच्चों, यह कार्य आप स्वयं करेंगे।
चलिए अब इस हफ्ते की लास्ट वर्कशीट सॉल्व करते हैं, जो कि वर्कशीट नंबर सिक्स है। वर्कशीट की थीम है Family.
Good morning dear students, hope you are doing well. Good morning dear students, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। Let's meet Sahil and his family today. आज हम साहिल और उसकी Family से मिलेंगे। तो चलिए साहिल और उसकी Family से मिलते हैं। तो यहाँ साहिल कह रहा है, hello friends, my name is Sahil. Hello दोस्तों, मेरा नाम साहिल है। I live in Delhi with my parents and two elder siblings. मैं दिल्ली में रहता हूँ अपने माता पिता और दो बड़े भाई बहनों के साथ। I have one brother and one sister. मेरा एक भाई और एक बहन है। My mom and dad make the rules for My family. मेरे मम्मी पापा घर में परिवार के लिए रूल्स, नियम बनाते हैं। My sister helps me with the homework and my brother takes me to the park to play. मेरी बहन मेरे होमवर्क में मेरी हेल्प करती हैं और मेरे भैया मुझे पार्क में खेलने के लिए ले जाते हैं। Our favourite thing to do as a family is to play games together. हमारे परिवार को एक साथ मिलजुल कर खेल खेलना पसंद है। We always support each other. हम एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Paste, draw a picture of your family and introduce your family to your classmates and teacher in your class group online. तो यहाँ पर आपको अपनी Family की पिक्चर या तो पेस्ट करनी है या ड्रॉ करनी है और फिर अपनी Family को अपने क्लासमेट्स के साथ क्लास का जो ग्रुप है उस ऑनलाइन उसमें आप अपनी Family को इंट्रोड्यूस करेंगे। तो आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर अपनी काल्पनिक Family की पिक्चर पेस्ट कर दी है और मैं यहाँ आपको अपनी Family से अब इंट्रोड्यूस कराता हूँ। जैसे मेरा नाम मान लीजिए समीर है तो मैं यहाँ कह रहा हूँ hello, my name is Sameer. He is my grandfather, वह मेरे दादाजी हैं। She is my grandmother, वह मेरी दादी जी हैं। He is my father, वह मेरे पिताजी हैं। She is my mother, वह मेरी मम्मी हैं। She is my sister, और वह मेरी बहन है। तो बच्चों यहाँ मैंने अपनी Family को आपको इंट्रोड्यूस करा दिया है। चलिए इसी प्रकार आप भी अपनी वर्कशीट में अपनी Family की पिक्चर ड्रॉ करेंगे और अपनी Family को अपने क्लास ग्रुप में इंट्रोड्यूस कराएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, क्वेश्चन करते हैं। Question 1, Sahil's family loves to play games together. What is your favourite thing to do as a family? तो साहिल की Family को एक साथ मिलकर गेम खेलना पसंद है। आपके परिवार को एक साथ क्या चीज़ करना पसंद है? तो यहाँ आपको अपने परिवार के पसंद के अनुसार लिखना है कि आपको पूरे परिवार को कौन सी ऐसी चीज़ है जो एक साथ करना पसंद है। तो यहाँ आपकी सुविधा के लिए मैं लिख रहा हूँ, I love to play carrom and watching movie with My family. तो मुझे अपने परिवार के साथ कैरम खेलना और मूवी देखना पसंद है, क्योंकि हम सभी परिवार जन एक साथ कैरम खेलते हैं और मूवी देखते हैं।
अब क्वेश्चन टू है, look at the picture given below and identify the following chores and who does them in your homes. तो नीचे दी गई पिक्चर्स को देखिए, नीचे पिक्चर दी गई है जिसमें कुछ कामों को दिखाया गया है। आपके घर में इन कामों को कौन करता है, तो आपको उनके नाम यहाँ लिखने हैं। फर्स्ट पिक्चर आप देख सकते हैं वॉशिंग यूटेंसिल्स, तो हमारे घर में मदर और सिस्टर ये काम करती हैं। सेकंड पिक्चर में वॉशिंग क्लोथ्स, तो यहाँ ये काम हमारे घर में मम्मी और पापा करते हैं, तो मैंने यहाँ मदर एंड फादर लिखा है। थर्ड पिक्चर में आप देख सकते हैं क्लीनिंग एंड डस्टिंग काम है, तो आपके घर में क्लीनिंग एंड डस्टिंग कौन करता है, आपको उनका नाम यहाँ लिखना है। हमारे घर में mother, father and brother cleaning and dusting करते हैं।
तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel Knowledge Kingdom. Thank you.